नमस्कार दोस्तों, बहुत स्वागत है आपका हमारे चैनल में। दोस्तों आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं Sukanya samridhi yojana के अंदर जो घर की हर बेटी को डेढ़ लाख रुपए से 27 लाख रुपए देने की जो स्कीम भारत सरकार ने बेटियों के लिए चलाई है, इस स्कीम के अंदर आवेदन करने से पहले आपको कुछ महत्वपूर्ण बातें, जी हाँ सात आठ ऐसी बातें हैं जो आपको आवेदन करने से पहले ही जान लेनी चाहिए। अगर आप इन बातों को नहीं जानेंगे और उन्हें नज़रअंदाज कर देंगे तो जब आपकी पॉलिसी पूरी हो जाएगी तो उस वक्त आपको पैसा लेने में दिक्कतें भी हो सकती हैं। तो दोस्तों सबसे पहले आपको इन चीज़ों का ज़रूर ध्यान रखना है और उसके बाद ही इस योजना के अंदर आवेदन करना है और अपनी बेटी के लिए लाभ लेना है। तो चलिए बात करते हैं वो क्या ज़रूरी चीज़ें हैं। तो दोस्तों देखिए, ये मैंने एक वेबसाइट खोल रखी है जिसका नाम है नेशनल सेविंग इंस्टीट्यूट की वेबसाइट है। ये भारत सरकार की वेबसाइट है और यहाँ पर सुकन्या समृद्धि अकाउंट से जुड़ी हुई कुछ महत्वपूर्ण चीज़ें यहाँ पर आपको बताई गई हैं जो कि आपको ज़रूर ध्यान रखनी चाहिए। तो दोस्तों सबसे पहले यहाँ पर पहली ऑप्शन ये है कि इसके अंदर कम से कम आप ढाई सौ रुपये जमा कर सकते हैं और ज़्यादा से ज़्यादा आप डेढ़ लाख रुपए इसके अंदर जमा कर सकते हैं। ढाई सौ रुपये पर मंथ आप यहाँ पर जमा करने के बाद अपनी बेटी के लिए 21 साल की जब आपकी बेटी हो जाएगी तो जब आपको आपकी बेटी के लिए मिलेंगे डेढ़ लाख रुपए लगभग। दोस्तों दूसरी चीज़ आपको ये यहाँ पर ध्यान रखनी है कि आपकी बेटी की उम्र जो है यहाँ पर 10 साल से ज़्यादा नहीं होनी चाहिए। तो दोस्तों कभी भी आप जब इस योजना को लें तो अपनी बेटी की उम्र को ज़रूर कैलकुलेशन कीजिए। अगर आप मान लीजिए थोड़ी सी भी कम ज़्यादा उम्र को अगर आप कंसिडर करेंगे तो आगे चल के वो दिक्कतें हो सकती हैं। तो दोस्तों आपको ये ज़रूर ध्यान रखना है कि बेटी की उम्र आपकी 10 साल से कम ही होनी चाहिए, ठीक है। तीसरा, आप सिर्फ एक बेटी के लिए एक ही अकाउंट खोल सकते हैं इस योजना के अंतर्गत। मान लीजिए अगर आप दूसरे कभी अगर दो दो अकाउंट खुलवाना चाहते हैं, कभी आपने मान लीजिए पोस्ट ऑफिस में अकाउंट खुलवा दिया या किसी बैंक में अकाउंट खुलवा दिया, तो इस केस में आपका ये जो पॉलिसी है वो रद्द हो जाएगी और आपको कोई लाभ नहीं मिलेगा। तो आपको सिर्फ एक ही अकाउंट खुलवाना है एक बेटी के लिए। और दोस्तों इस अकाउंट को आप किसी भी प्राइवेट जगह पर मत खुलवाइए। यहाँ पर सिर्फ भारत सरकार ने क्लियर ये कहा है कि आप या तो अपने पोस्ट ऑफिस में इस अकाउंट को खुलवाइए या गवर्नमेंट ने जो बैंक ऑथराइज किए हैं उन्हीं बैंक के अंदर इस स्कीम को आप लीजिए। दोस्तों इसके अंदर एक महत्वपूर्ण चीज़ ये है कि मान लीजिए आपको अपनी बेटी के हायर एजुकेशन यानी कि उच्च शिक्षा के लिए अगर पैसे चाहिए तो आप इसके अंदर पैसे भी विड्रॉ कर सकते हैं, यानी कि पैसा ले सकते हैं। दोस्तों इसके अंदर जो एक बड़ी चीज़ वो ये है कि आपकी बेटी के लिए मान लीजिए आपकी बेटी की अगर आप शादी करना चाहते हैं 18 साल की उम्र के बाद ही, क्योंकि इस योजना में तो 21 साल के बाद पैसा मिलेंगे, तो अगर आप मान लीजिए जल्दी शादी करना चाहते हैं लेकिन 18 साल की उम्र के बाद, तो आप उस केस में भी इस स्कीम को बंद करके पैसा ले सकते हैं। दोस्तों इसके अंदर एक महत्वपूर्ण चीज़ ये है कि आप इसके अंदर जब अकाउंट खुलवा लेंगे तो आप किसी भी शहर में रहते हो आप इस अकाउंट को आसानी से ट्रांसफ़र करवा सकते हैं। इसमें आपको कोई भी दिक्कतें नहीं होगी, चाहे आप पोस्ट ऑफिस में अकाउंट खुलवाइए चाहे बैंक में, आप आसानी से इसको ट्रांसफ़र यहाँ से वहाँ करवा सकते हैं। और दोस्तों इस स्कीम के अंदर आपको पता ही है कि जब 21 साल पूरे हो जाते हैं इस योजना के, उसके बाद ही पूरा पैसा बेटी को दे दिया जाता है। तो दोस्तों ये कुछ महत्वपूर्ण चीज़ें हैं जो आपको Sukanya samridhi yojana के अंदर अकाउंट खोलने से पहले जान लेनी चाहिए और उसके बाद ही इस स्कीम के अंदर आवेदन करना चाहिए। तो दोस्तों कैसी लगी जानकारी प्लीज़ हमें कमेंट करके बताइए। अगर आपके कोई सवाल हो तो हमसे पूछ सकते हैं और वीडियो अच्छी लगी तो इसे लाइक कीजिए, अपने दोस्तों परिवार के साथ इसे शेयर कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए। आपकी स्क्रीन के ऊपर सब्सक्राइब के लाल निशान पर टच करके और उसके बाद घंटी के निशान पर जो टच कीजिए ताकि आपको हमारी बनाई हुई नई नई वीडियो लगातार मिलती रहे। ये बिल्कुल फ्री होता है और आप इससे बहुत ज़्यादा फायदा उठा सकते हैं। तो अभी के लिए इतना ही, धन्यवाद।